Please subscribe my channel and press bell icon to get latest notification of class 10th 12th math.
RD Sharma class eleventh exercise 2.3 इसका मैं एक पार्ट बना चुका हूँ, question number one two nine and इसका इंट्रोडक्शन पार्ट भी बना चुका हूँ। तो आप लोग उस वीडियो को पहले देख ले इंट्रोडक्शन पार्ट, फिर वो कॉन्सेप्ट समझ के फिर ये एक्सरसाइज पे आए। चलिए स्टार्ट करते हैं question number ten, determine the domain and range. दो क्वेश्चन है टेन में, Relation डिफाइन किया गया है, इसमें से आपको डोमेन और रेंज फाइंड आउट करना है। तो फर्स्ट मैं रोस्टर फॉर्म में लिख लूँ, उसके बाद डोमेन रेंज आसानी से निकल जाएगा। तो चलिए कंडीशन क्या दिया हुआ है कि जो Relation है उसमें ऑर्डर पेयर ए और बी का होगा और ए नेचुरल नंबर बिलोंग होगा। वो भी कंडीशन है कि ए कितना नेचुरल नंबर तो इन्फिनाइट होता है, लेकिन ए फाइव से छोटा लेना है, मीन्स what A one two three four यही लेना है। और बी फिक्स्ड है, बी हमेशा फोर ही होगा। तो मैं इसका रोस्टर फॉर्म लिखूँ तो वन लेंगे तो फोर होगा, क्योंकि ऑर्डर पेयर बोला कि फर्स्ट एलिमेंट ए होगा, सेकेंड एलिमेंट बी होगा। फिर next two four, next third three four and next four four, ये आपका रोस्टर फॉर्म हो गया। तो डोमेन आसानी से अब यहाँ से निकल जाएगा। First element of order pair one two three four, one two three four and range, range में देखें बी क्या है, हमेशा फोर ही आ रहा है, तो एक ही एलिमेंट है ना, सब रिपीटेड हो रहा है। तो सेट में पढ़े हैं element should not be repeated in a set, और रेंज क्या होता है, एक सेट ही तो आता है। चलिए तो ये क्वेश्चन नंबर टेंथ का फर्स्ट हो गया। सेकेंड देखते हैं क्या है। सेकेंड में भी ये इस एक सेट Relation दिया हुआ है, इसमें ऑर्डर पेयर क्या होना चाहिए, ए और बी का। उसमें आप बोल रहा है कि ए क्या लेना है, इंटीजर, और ए का जो मॉडुलस होगा हमेशा less than equal to three होना चाहिए। तो इंटीजर तो इनफाइनाइट होता है, तो अब हम चेक करते हैं कि सपोज मान लीजिए कि ए का वैल्यू मैं वन लिया, तो वन का modulus one, one less than three सही है। टू लिया तो टू का modulus two, two less than three सही है। थ्री लिया तो थ्री का मॉडुलस थ्री है ना, यहाँ पे आप समझे बात को, अगर थ्री का ये, ये सेटिस्फाई करना चाहिए ना, तो थ्री का मॉडुलस क्या आएगा, थ्री ही आएगा। तो three less than equal to three, तो एक कंडीशन सेटिस्फाई कर रहा है ना। फोर, फोर जैसे ही लिया तो देखिए आप, तो फोर का मॉडुलस फोर, ये होगा, पॉसिबल है नहीं होगा, तो आप आगे बढ़ नहीं सकते हैं। तो इससे आप छोटा देखते हैं, जीरो पुट करेंगे तो zero less than equal to three, तो जीरो का modulus zero less than equal to three, एक ये कंडीशन तो सेटिस्फाई किया ना लेस देन का।
दोनों का मतलब क्या होता है, लेस देन और या तो इक्वल, तो एक है चलिए जीरो हुआ। और नीचे जाएँ तो इसी तरह से माइनस वन देखिएगा, तो minus one less than equal to three, minus one का modulus one less than equal to three satisfy किया, माइनस टू भी सेटिस्फाई करेगा, माइनस थ्री भी सेटिस्फाई करेगा। माइनस फोर अगर देखें चेक करें तो minus four less than equal to three, minus four का मॉडुलस फोर आएगा, ये सेटिस्फाई नहीं कर रहा है। तो ये आपको ए एलिमेंट इतना लेना है और उसके अनुसार बी का वैल्यू फाइंड आउट करना है। तो, तो यहाँ मैं बी फाइंड आउट कर रहा हूँ मैं, चलिए देखते हैं। ए का वन लें तो बी क्या होगा, वन माइनस वन जीरो, उसका मॉडुलस है। टू लिया तो two minus one one, one का मॉडुलस वन। थ्री पुट किया ए की जगह तो three minus one two, two का मॉडुलस टू। जीरो पुट किया तो zero minus one minus one, minus one का modulus one. Minus one put किया तो minus one minus one minus two, minus two का modulus two. Minus two put किया तो minus two minus one minus three, minus three का modulus three. Minus three put किया तो minus three minus one minus four, minus four का मॉडुलस फोर। तो बी आपको मिल गया। अब इसको रोस्टर फॉर्म में आप आराम से लिख सकते हैं। जब वन पुट किया तो क्या मिला, जीरो। टू पुट करने पे वन, थ्री पुट करने पे टू, जीरो पे वन, नेक्स्ट माइनस वन पे टू, माइनस टू पे three and last minus three पे फोर। ये आपका रोस्टर फॉर्म हो गया। अब यहाँ से हम डोमेन और रेंज आसानी से निकाल सकते हैं। डोमेन क्या होता है, first element of order pair one two three zero minus one minus two minus three, तो ये पूरा हो जाएगा। तो सीक्वेंस में मैं लिखें तो minus three minus two minus one zero one two three, ये सीक्वेंस पे हो जाएगा। रेंज, तो रेंज देखें सेकेंड एलिमेंट जीरो वन टू, फिर वन रिपीट हुआ, टू रिपीट हुआ, थ्री रिपीट हुआ, फोर, यानी जीरो वन टू थ्री फोर, ये रेंज आ जाएगा। क्वेश्चन नंबर सेकेंड तो टेंथ का कंप्लीट। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर इलेवेंथ देखते हैं। चलिए, तो क्वेश्चन नंबर इलेवेंथ यहाँ पे है, ए सेट दिया हुआ है, Relation दिया हुआ ए से ए। देखिए क्वेश्चन को है ना लिस्ट करना है। सपोज मान लीजिए चलिए कि find total number of relation कितना होगा, तो यहाँ भी टू एलिमेंट है, ये होगा ना। आगे मैं अगर करूँ तो Relation आर जो होगा ए बी से लेके ए बी पे ही होगा, क्योंकि ए सेट पे ही तो दिया हुआ है। तो इसको यदि मैं मान लूँ एम और इसको एन मान लूँ, एम का मतलब नहीं, ऐसा नहीं बोल सकते हैं, इसको सेट ए मान लिया, इसको बी मान लिए। तो अब हम बोल सकते हैं एम ए, इसका मतलब क्या हुआ, number of element in A two, N B, number of element in B वो भी टू हुआ। तो टोटल नंबर ऑफ Relation का क्या फॉर्मूला था, टू इन टू का पावर एम इंटू एन, तो टू का पावर एम भी टू है एन भी टू है, तो यानी टू इंटू टू, टू का पावर फोर कितना आ जाएगा सिक्सटीन। तो total number of sixteen relation आया है, उस सिक्सटीन Relation का लिस्ट करना है, मतलब पूरा लिखना है डिटेल में। तो ये नहीं लग रहा है कि पूरा, पूरा ज़्यादा ज़्यादा ये फालतू क्वेश्चन लग रहा है, ऐसा क्वेश्चन एग्जाम में आपको नहीं आएगा। सिक्सटीन Relation फाइंड आउट करना टाइम कंज्यूमिंग है, है ना, इसलिए मैं अभी नहीं किया हूँ। तो आप, आप आपके पास टाइम है तो एक बार प्रैक्टिस कर सकते हैं वो टोटल सिक्सटीन Relation क्या होगा। नेक्स्ट है फाइंड टोटल, बस इसमें आपको total number of relation find out करना है। मालूम है टू इन टू का पावर एम इंटू एन, तो एम कितना है थ्री और ये टू, तो टू का पावर थ्री इंटू टू ये हो जाएगा टू का पावर सिक्स, ये आपको कितना हो जाएगा टू टू जा फोर, फोर टू जा एट, सिक्सटीन, सिक्सटी फोर आएगा आपका आंसर। थर्टीन देखते हैं अब, चलिए थर्टीन में कह रहा है आपका कि Relation दिया हुआ एन टू एन और Relation जो डिफाइन किया है उसमें ऑर्डर पेयर ए और बी का होना चाहिए और ए बी दोनों का हो नेचुरल नंबर से बिलोंग हो और कंडीशन है कि ए इक्वल टू क्या होना चाहिए बी स्क्वायर। चलिए तो देखते हैं। तो अब इसमें से पूछ रहा है जो तीन को क्वेश्चन दिया हुआ कि क्या ये जो Relation दिया हुआ है, कंडीशन जो दिया हुआ है, ये ट्रू है कि नहीं है। A B belongs to R for all A belongs to N. देखते हैं, सपोज मैं ले लेता हूँ वन वन, नेचुरल नंबर है ना, दोनों बिलोंग कर रहा है ना ए बी। तो चलिए, तो कंडीशन क्या है इसके अनुसार, फिर जब मैं ऑर्डर पेयर वन वन लिया तो उसके अनुसार कंडीशन लगाएंगे वन, ए ए ए कितना है वन और बी भी कितना है वन, तो वन का इक्वल टू वन स्क्वायर, ये तो सेटिस्फाई कर गया वन इक्वल टू वन। अगर मैं यहाँ पे यहाँ पे वन टू या फिर टू टू लेता हूँ तो कंडीशन के अनुसार two equal to two square possible है नहीं, तो ये क्या है सही नहीं है, नो। ट्रू फॉल्स पूछ रहा था। चलिए next A B belongs to R, तो अगर ये सही है, ये ऐसा एग्जाम्पल लेंगे तो फिर देखेंगे क्या ये भी सेटिस्फाई होगा। तो ऐसा एक एग्जाम्पल लेते हैं, मैं ले लेता हूँ suppose four two belongs to R, तो फोर टू बिलोंग्स टू आर होगा तो इस कंडीशन के अनुसार क्या होना चाहिए A equal to B square. A क्या है, तो सेकेंड क्वेश्चन में क्या था, A B belongs to R, B A belongs to R. तो अगर मैं फोर टू लूँ तो four equal to two square, इस कंडीशन के अनुसार ये सेटिस्फाई कर रहा है। तो अगर इसको पलट दूँ तो टू फोर, तो टू फोर बिलोंग करेगा क्या, ये इसके अनुसार क्या हो जाएगा, ये ए होगा और ये बी, तो two equal to four square possible नहीं है, तो ये भी सेटिस्फाई नहीं करेगा। A B belongs to R, B C belongs to, अगर ये लेंगे तो ये प्रूफ करना होगा। तो मैं एग्जाम्पल लेके चला हूँ सिक्सटीन फोर और फोर टू, तो इस कंडीशन के अनुसार A equal to B square में क्या हो जाएगा sixteen equal to four square, ये सही है। फोर टू है तो फोर इक्वल टू स्क्वायर सही है। तो ए मेरा क्या था सिक्सटीन और सी क्या है टू, तो यहाँ पे लिख दिया ए सी था ना, तो सिक्सटीन टू। अब इस कंडीशन के अनुसार क्या हो जाएगा, sixteen equal to two square, possible है नहीं, तो ये क्या हो जाएगा, नो हो जाएगा ये भी। तो क्वेश्चन नंबर थर्टीन, मोबाइल का स्पेस पूरा फुल हो गया था, तो मैं क्वेश्चन फोर्टीन फिफ्टीन सिक्सटीन सारा सॉल्व करते गया, मैं ध्यान दिया नहीं कि हाँ रिकॉर्ड हो रहा है कि नहीं हो रहा है, तो वो तो मैं बना चुका हूँ, तो मैं इसी को अब बता रहा हूँ ना, तो फिर ज़्यादा मेहनत हो जाएगा। चलिए देखिए क्वेश्चन नंबर फोर्टीन में क्या था कि सेट ए दिया हुआ है, ये Relation है तो ए टू ए Relation दिया हुआ है कंडीशन, अब three x minus y equal to zero दिया हुआ है, तो मैं इसको लिख सकता हूँ थ्री एक्स माइनस तो y equal to three x. अब यहाँ पे ए ए है तो यानी कि एरो डायग्राम में पहले रिप्रेजेंट करना है, तो इसमें भी पूरा वन टू फोर्टीन लेंगे और इसमें भी वन टू फोर्टीन लेंगे। अब मैं क्या किया हूँ, y equal to three x ये कंडीशन जो आया उसको प्रत्येक वैल्यू ले लेके पुट किया। एक्स क्या लिया वन, तो वन लिया तो क्या होगा वाई थ्री आएगा, टू लिया तो टू लेंगे तो थ्री टू जा सिक्स आएगा, थ्री लिया तो थ्री थ्री जा नाइन आएगा, फोर लिया एक्स का वैल्यू तो फोर थ्री जा ट्वेल्व, फाइव लिया तो फिफ्टीन। अब चेक करेंगे वन लेने पे क्या आया थ्री, मैं डाल दिया यहाँ पे, टू लेने पे सिक्स, थ्री लेने पे नाइन, तो थ्री लेने पे नाइन डाल दिया, फोर लेने पे ट्वेल्व, ये ट्वेल्व है, फिफ्टीन तो है नहीं इसमें, इसलिए मैं यहाँ पे क्रॉस कर दिया। तो अब इसको arrow diagram, roster arrow diagram में था, एरो डायग्राम ही रिप्रेजेंट करना था, फिर भी मैं रोस्टर फॉर्म में समझाने के लिए लिख दिया। देखिए वन लेने पे three, two six, three nine, four twelve. अब डोमेन यहाँ से find, first element one two three four, ये डोमेन हो गया। Range second element three six nine twelve. और को डोमेन भी निकालना है, तो को डोमेन में क्या है, इसका पूरा का पूरा एलिमेंट कहाँ से वन से लेके फोर्टीन तक। सिंपल है, इसलिए मैं ज़्यादा फिर दोबारा नहीं बनाया, वीडियो कट गया था, फुल हो गया था मोबाइल का स्पेस, इसीलिए चलिए उसके लिए सॉरी। नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्टीन फिफ्टीन। ये कन Relation दिया है natural to natural number, relation है x y, y equal to x plus five and x natural number less than five, इसलिए मैं यहाँ पे देखिए एक्स ऑलरेडी मैं लिख दिया हूँ वन टू थ्री, क्योंकि फोर से एक छोटा लेना है तो one two three natural number तो है ना। चलिए ठीक है, यहाँ तो समझ गए। अब ये y equal to x plus five, तो कहने का मतलब क्या है, हमको x तो वन टू थ्री ही लेना था। अब जैसे ही मैं x का वैल्यू यहाँ पे वन पुट करूँगा तो फाइव प्लस वन क्या हो जाएगा, y six होगा। टू लिया तो फाइव टू सेवन, थ्री लिया तो फाइव थ्री एट। अब इसी को मैं रोस्टर फॉर्म में डाल दिया one six two seven three eight, one six two seven three eight. इसमें डोमेन पूछ रहा था, तो first element of order pair one two three, range second element तो सिक्स सेवन एट, को डोमेन, को डोमेन तो पूरा नेचुरल नंबर ही आएगा ना, तो मैं पूरा इन्फिनाइट तक ले दिया। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन था। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन कंप्लीट होने के बाद नेक्स्ट सिक्सटीन देखते हैं।
तो सिक्सटीन में क्या कर रहा है ना आपको कि सेट ए दिया हुआ है, बी दिया हुआ है, सेट ए में वन टू थ्री फाइव है और फोर सिक्स नाइन है। इसी को मैं क्या मानता हूँ एक्स, और इसको एलिमेंट को क्या मानता हूँ Y. Relation A to B define किया हुआ है और जो relation है उसमें ऑर्डर पेयर जो लेंगे एक्स वाई का, मतलब कि इसी में से कोई एक एलिमेंट लेंगे वो फर्स्ट एलिमेंट, और इसमें से जो कोई एलिमेंट लेंगे वो सेकेंड एलिमेंट, और दोनों का जो लेने लेंगे दोनों एलिमेंट, दोनों का डिफरेंस क्या होना चाहिए ऑड। तो अब इसको रोस्टर फॉर्म में एक्सप्रेस करना है। तो देखिए मैं जैसे यहाँ पे वन फोर लिया हूँ तो दोनों का डिफरेंस बताया। देखिए क्वेश्चन यहाँ पे माइंड में राइज होगा कि अगर वन माइनस फोर लिया तो माइनस थ्री आएगा, लेकिन ये भी तो हो सकता है four minus one equal to three. तो लेकिन ये इसमें आपको ये चीज़ नहीं बोल रहा कि आपको वन में से ही फोर को घटाना है या फोर में से वन, बस दोनों को डिफरेंस दिया हुआ है। तो दोनों का डिफरेंस थ्री आ रहा है ना, थ्री क्या है ऑड, वन सिक्स का डिफरेंस फाइव, फाइव भी ऑड है, टू नाइन का डिफरेंस सेवन, सेवन भी ऑड है, थ्री फोर का डिफरेंस वन ऑड है, थ्री सिक्स का डिफरेंस थ्री ऑड है। और आप चेक करेंगे तो और कोई भी इसमें से कोई एलिमेंट नहीं लेंगे जिसकी ऑड निकल के आएगा। तो यही रोस्टर फॉर्म आ गया मेरा, क्लियर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सेवनटीन, यहाँ तक सिक्सटीन तक मैं डाल चुका था ना वीडियो, स्पेस होने के चलते मैं बार बार रिपीट कर रहा हूँ, वीडियो बन नहीं पाया। अब चलिए सेवनटीन से बनाते हैं, स्टार्ट करते हैं। चलिए आर इक्वल टू दिया हुआ एक्स और एक्स क्यूब, तो रोस्टर फॉर्म में एक्सप्रेस करना है। चलिए अब एक्स जो लेना है prime number less than ten, तो मैं वही फाइंड आउट तो पहले कर लूँ ना कि दस से छोटा प्राइम नंबर क्या होता है। तो वन तो प्राइम नंबर होगा नहीं, टू, फिर होगा थ्री, फोर नहीं होगा, फाइव, सेवन, यही आपको मिलेगा। एट प्राइम नहीं होता है, नाइन भी प्राइम नहीं होता है, और टेन से तो छोटा ही लेना है ना, क्लियर। चलिए तो ये मुझे मिल गया। अब इसको हम रोस्टर फॉर्म में लिखेंगे। तो फर्स्ट टू लेना है, तो टू लेंगे तो टू का क्यूब एट, थ्री लिया तो थ्री और थ्री का क्यूब ट्वेंटी सेवन, फाइव लिया तो फाइव का क्यूब वन ट्वेंटी फाइव, सेवन लिया तो सेवन का क्यूब थ्री फोर्टी थ्री। यही आपको रोस्टर फॉर्म में एक्सप्रेस करना था, तो कंप्लीट हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर एटीन यहीं पे देखते हैं। चलिए क्वेश्चन नंबर एटीन बोल रहा कि ए सेट दिया हुआ है, ए सेट दिया हुआ है आपका one two three four five six, आपका let R be relation on A, मतलब relation दिया हुआ है ए टू ए में ही, और डिफाइन किया गया है relation, relation डिफाइन किया जो मैं लिख देता हूँ यहाँ पे ए बी, और A B belongs to A, और बोल रहा है B is exactly divisible by A, divisible by A. तो आपको इसको रोस्टर फॉर्म में एक्सप्रेस करना है। तो यहाँ solution स्टार्ट करते हैं। बी, अब देखिए ए में यहाँ पे भी वही होगा वन टू सिक्स और यहाँ भी वही होगा वन टू सिक्स, क्लियर ना। तो अब इसमें से ए लेंगे और इसमें से बी, मैं यहाँ पे कर रहा हूँ, यहाँ पे लिख देता हूँ ये डोमेन होगा one two three four five six और रेंज को डोमेन भी यही होगा one two three four five six. A to A बोल रहा है और इसमें से ऑर्डर पेयर क्या लेंगे अंदर में, ए बी, तो ये पूरे को इसमें से ए मानेंगे और इसमें से बी मानेंगे, तो B is actually divisible by A होना चाहिए। तो आप धीरे धीरे फाइंड आउट करिए। चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर 18। तो पहला मैं क्या लिखूँगा, ए के लिए ना, तो इसमें से वन निकाल लेता हूँ और इसमें से वन, तो वन वन तो पॉसिबल है नहीं। B is actually divisible by A, two ले लिया, देखिए बी क्या है टू और ए क्या है वन, तो two is divisible by one लिख सकता हूँ ना। इसी तरह से फाइंड आउट करना है आपको। थ्री लिया तो वन और थ्री बोलेंगे इस स्टेटमेंट में, ए भी लिया होता ना, तो मैं अगर वन थ्री यहाँ पे लूँ, one three belongs to A, इस स्टेटमेंट के अनुसार बोलेंगे कि three is exactly divisible by one, सही तो बोल रहा है। उसी तरह से one four one five one six सब डिविजिबल होगा। नेक्स्ट और कोई फाइंड आउट करते हैं, देखिए टू फोर भी लिख सकते हैं ना, four is divisible by two, next two six, six is divisible by two, next three six, six is divisible by three, और कुछ हो सकता है, और क्या ले सकते हैं, डबलेट हो सकता है ना सबका, टू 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 बोल सकते हैं, two is divisible by two, three is divisible by three, four is divisible by four बोल सकता हूँ ना सारा, क्लियर। और कुछ हो सकता है तो फाइव फाइव भी हो सकता है, सिक्स सिक्स भी हो सकता है। इसी तरह से आप चेक कर लें, एक मिनट मैं चेक कर लूँ तो टाइम लगेगा, तो एक बार मैं चेक कर लेता हूँ कि और कुछ शेष बच गए हैं क्या। तो यहाँ पे मैं चेक किया तो सिक्स सिक्स तो ले लिया, डबलेट देखिए डबलेट सभी का होगा, two two three three four four five five six six, one one का भी होगा, इसमें से वन लेंगे इसमें से वन लेंगे, तो हम बोल सकते हैं ना one is divisible by one, ठीक है। और कुछ बच गए हैं क्या, ठीक है, यहाँ तक क्लियर हो गया। तो ये आपका आ गया आंसर क्वेश्चन नंबर 18। तो क्या चीज़ में एक्सप्रेस करना था क्वेश्चन नंबर 18, एक बार देख लो रोस्टर फॉर्म में, और फिर अब इसका डोमेन निकालना है, फाइंड डोमेन एंड रेंज। तो डोमेन क्या हो जाएगा, फर्स्ट एलिमेंट सबका one two three four five six, element should not be repeated, ठीक है। तो रेंज भी यही आ जाएगा, देख लें लास्ट में वही है टू थ्री फोर फाइव सिक्स, फिर रिपीट है फोर सिक्स सिक्स रिपीट है, तो रेंज भी यही है। तो ये क्वेश्चन नंबर एटीन कंप्लीट हो गया, चलो नोट कर लें इसे। चलिए क्वेश्चन नंबर नाइनटीन है, फिगर टू पॉइंट फिफ्टीन को देखकर आपको क्वेश्चन नंबर नाइनटीन को आंसर देना है। ये पी क्यू का एक सेट दिया हुआ है एरो डायग्राम में और Relation है जो पी टू क्यू है, आपको सेट बिल्डर फॉर्म में इसको लिखना है। तो आप देखें दोनों दोनों को कॉन्सेप्ट को समझें, फाइव और थ्री दोनों का डिफरेंस फाइव थ्री का डिफरेंस टू, सिक्स फोर का डिफरेंस टू, सेवन फाइव का डिफरेंस टू, तो दोनों का डिफरेंस क्या आ रहा है, इवन नंबर। तो हम सेट बिल्डर फॉर्म में लिखेंगे फर्स्ट का आंसर, यहाँ पे स्पेस कम दिया हूँ तो यहाँ पे लिख देता हूँ Relation, अंदर में ऑर्डर पेयर लेंगे तो ऑर्डर पेयर के लिए क्या लिखूँ, चलिए यहाँ पे एक्स ले लेता हूँ और यहाँ पे वाई, तो अंदर में एक्स वाई रहेगा और डिफरेंस जो ले रहा हूँ difference between X and Y is even number, यही होगा ना। और एक्स जो है पी से बिलोंग करना चाहिए और वाई है जो क्यू से बिलोंग करना है, तो यही सेट बिल्डर फॉर्म में हो गया। रोस्टर फॉर्म में तो यहाँ पे लिख सकता हूँ फाइव थ्री आएगा, सिक्स पे फोर आएगा रिलेटेड है, सेवन फाइव से रिलेटेड है, तो डोमेन क्या हो जाएगा, यही five six seven first element five six seven, range second element of order pair तो थ्री फोर फाइव। ये क्वेश्चन नंबर नाइनटीन कंप्लीट हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, ये Relation है Z to Z, clear. और नेक्स्ट Relation डिफाइन किया है, ऑर्डर पेयर अंदर में ए बी होगा और ए बी दोनों जेड मतलब इंटीजर से बिलोंग होना चाहिए और दोनों का जो डिफरेंस क्या हो, इंटीजर हो। तो बस आपको सिर्फ डोमेन और रेंज फाइंड आउट करना है, ना कि आपको इसमें एरो डायग्राम रिप्रेजेंट करना है, ना कि रोस्टर फॉर्म में। तो मैं समझाने के लिए समझिए, फील कर लीजिए कि एरो डायग्राम लास्ट में बस हमको सिर्फ डोमेन और रेंज फाइंड आउट करना है, डोमेन और रेंज। तो आपको इंटीजर लेना है, ये सपोज ये ए लेंगे, ये बी, और ये भी इंटीजर होना चाहिए, ये भी इंटीजर। तो कुछ भी आप इंटीजर ले लें, पॉजिटिव वन टू थ्री फोर या फिर minus five minus six dot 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 infinite तक जाएगा। इसमें भी ले लें जीरो वन, यहाँ भी तो जीरो होगा, two three five six dot dot dot. अगर मैं वन और वन लूँ तो वन दोनों का डिफरेंस पूछ रहा है ना, ए माइनस बी, तो वन माइनस वन क्या होगा, जीरो, है ना। तो जीरो भी तो इंटीजर है, तो सेटिस्फाई तो कर गया, दोनों का डिफरेंस क्या होना चाहिए, इंटीजर। उसी तरह से टू टू का भी जीरो सेटिस्फाई करेगा, थ्री, यानी कि किसी भी इंटीजर का दूसरे इंटीजर से कोई भी ऑर्डर पेयर ले लें, जैसे फाइव और मैं इसमें से फाइव ले लूँ, इसमें से नाइन ले लूँ, दोनों का डिफरेंस क्या आएगा, फोर। फोर भी तो एक इंटीजर है, हमेशा इंटीजर ही आएगा। तो डोमेन क्या हो जाएगा, पूरा का पूरा इंटीजर ही आएगा, जेड सेट आएगा, और रेंज भी क्या आएगा, जेड ही आएगा। यही तो आपको निकालना था। Question number twenty complete. Next question number twenty one समझते हैं कि ये जो आर वन Relation दिया हुआ real to real number, confusion न हो तो मैं रियल नंबर का ये रिप्रेजेंटेशन होता है ना, क्योंकि आर मतलब ही वो Relation होता है और उसको भी मैं आर से लगा दूँ तो पता ही नहीं चलेगा कि कौन Relation है और कौन रियल नंबर है। तो इसलिए कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ पे आर वन ऐसे ही आइडेंटिफाई किया तो आर वन क्या हो जाएगा, ये Relation. तो यहाँ भी आप लिख सकते थे ऐसे, आर वन ये Relation हो जाएगा और ये real number to real number है। तो ऐसे भी मैं क्लेरिफाई करने के लिए ये रियल नंबर का रिप्रेजेंटेशन है। चलिए अब कंडीशन क्या है कि यदि A B belongs to R one है, मतलब कि Relation में बिलोंग कर रहा है, ऑर्डर पेयर कैसे ले रहे हैं ए बी, तो उसके अनुसार क्या हो जाएगा वन प्लस ए बी। यहाँ पे समझे बात को, ए बी बिलोंग्स टू है तो इस रूल के अनुसार क्या हो जाएगा one plus A B greater than zero. B C है तो इस रूल के अनुसार क्या हो जाएगा one plus B C greater than zero. तो ए सी है तो इस रूल के अनुसार हो जाएगा one plus A C greater than zero. तो ये है, ये है तो प्रूव करना है कि ये जरूरी नहीं है कि ये होगा ही। तो मैं एक एग्जाम्पल लूँगा, मैं बोला था शो करने के लिए एक जनरलाइज एक्सप्रेशन नहीं शो करने के लिए बस एक एग्जाम्पल शो कर देते हैं। तो सपोज मैं ले लेता हूँ यहाँ पे order pair one minus one by three and यही minus one by three B यहाँ भी है तो minus one by three C के लिए कुछ और ले लेता हूँ। चलिए सी के लिए माइनस सिक्स ले लिया। ये ए है, बी है, बी है, सी है, तो ए और सी, तो ए सी इम्प्लाई that क्या होना चाहिए, वन और माइनस सिक्स भी बिलोंग करना चाहिए आर वन में, नहीं करना चाहिए, नॉट ट्रू। तो देखते हैं इस रूल के अनुसार ये लूँगा तो वन प्लस ए बी, तो one plus A into B, तो one into minus one by three greater than zero, plus minus minus one by three greater than zero. Solve करेंगे तो थ्री माइनस वन गया, two by three greater than zero, सही है ये। एंड इसके अनुसार ये वाला कंडीशन आएगा तो वन प्लस बी सी, तो minus one by three into minus one by six greater than zero, तो minus minus plus one by eighteen, ये ऑलरेडी पॉजिटिव हो गया तो ये भी सही है। तो इम्प्लाई that ये देखते हैं कि सही आ रहा है कि नहीं, तो इसके अनुसार ये वाला कंडीशन होगा तो one plus A C, A है वन और सी क्या है minus six greater than zero होगा। देखते हैं one plus minus minus six greater than zero, minus five greater than zero, not greater than equal to zero है ना, minus five not greater than zero, तो ये नॉट ट्रू, तो सेटिस्फाई कर गया ना जो बोल रहा था, ये तो प्रूफ करना था, प्रूफ कर दिया। Question number twenty one.
क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू है कि Relation दिया एन टू एन, तो एन टू एन को एन क्रॉस एन भी लिखते हैं। अब कंडीशन ये है यदि A B related to C D होगा, यहाँ पे समझिए बात को, वहाँ पे क्या कह रहा है, बोल रहा है कि A B related to C D, अगर ये है तो मैं ऐसा लिख सकता हूँ। देखिए कहाँ से कहाँ ले गया है, ए डी में किया रिलेटेड, तो ए और डी को लास्ट वाला को एक्सट्रीम वैल्यू को क्या किया, plus A plus D equal to B plus C, यानी ये इसमें किया है ऊपर में और राइट साइड में बी प्लस सी लिया है। तो ये रहेगा तो ये लिखेंगे, और दोनों तरफ एरो का मतलब अगर ये रहेगा तो ये लिख सकते हैं। क्लियर। चलिए तो मुझे ये प्रूफ करना है, तो ये प्रूफ करने के लिए चलिए मैं फर्स्ट को solution देख रहा हूँ। मैं ये लिखूँ यदि A plus B equal to B plus A, कोई दिक्कत है क्या यहाँ पे? तो समझिए two plus three equal to three plus two, दोनों में केस में तो फाइव ही आएगा, लिख सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो यहाँ पे लिखेंगे रीजन क्या, चलिए कुछ नहीं। तो आप देखिए यहाँ से ये रहता तो ये लिखते, अगर ऐसा रहेगा तो ऐसा लिख सकते हैं ना, तो ये ऐसा है इस फॉर्म का है तो हम इस फॉर्म में जैसा लिख सकते हैं। तो इसके अनुसार तो समझ गए, अब इसके अनुसार समझते हैं। ए प्लस डी है, बी प्लस सी है, तो ए और बी लिया है, है ना, ए बी और सी डी लिया है, तो सी से डी में आएंगे। तो इसी तरह से यहाँ से देखिए ए से बी में जाएंगे तो यहाँ ए बी होगा रिलेटेड का सिंबल, फिर ए से यहाँ में आया है, वही चीज़ ने किए हैं ए बी, ये आ गया, लिखेंगे for all A B belongs to N cross N, proved हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सेकेंड है, क्वेश्चन सेकेंड करा A B related to C C D, तो imply that C D related to A B for all A B comma C D belong to N cross N. ये दिया हुआ है तो इम्प्लाई that ये होगा, तो इससे मुझे ये प्रूफ करना है, तो देखते हैं कैसे होता है। चलिए तो रूल के अनुसार, रूल क्या था, अगर ये रहता तो ये लिखते हैं, तो ये है तो कैसे लिखा था, ए और डी को लिया था ना, तो यहाँ से लेंगे ए और डी, तो A plus D equal to, फिर क्या लिया था बी प्लस सी, तो यहाँ पे फिर वही लेंगे बी प्लस सी। यहाँ तक क्लियर। मैं इसी चीज़ को अब ए प्लस डी और बी प्लस सी को मैं ऐसे भी तो लिख सकता हूँ, सी प्लस बी, equal to D plus A. क्या फ़र्क पड़ेगा यहाँ पे समझे, स्टार्टिंग में क्या लिया था, टू प्लस मान लीजिए थ्री, इसको लिया था ए और ये डी था, बी और सी लिया तो यहाँ पे मान लेता हूँ फोर प्लस वन, तो ये हो गया बी और ये हो गया सी। मैं इसको ये भी लिखना चाहता हूँ, कैसे लिखा, सी प्लस बी यानी कि one plus four equal to three plus two. यहाँ पे ऐड करें तो फाइव आया, यहाँ भी ऐड किए तो फाइव आया, तो इसका मतलब यहाँ भी तो फाइव ही आ रहा है, क्या दिक्कत है, लिख तो सकते हैं। चलिए, तो ऐसा लिखने से फिर ये कंडीशन का यूज करेंगे, ये वाला ये है तो ये वाला मिलेगा, तो ये है तो फिर इससे रिलेटेड ये मिल जाएगा मुझे। तो कहाँ से कहाँ आ गए थे, ए से बी में, तो सी से डी में, तो सी डी रिलेटेड टू, फिर कहाँ से आए थे सी डी, तो ए बी, तो ए बी आ गया ना, यही C D related to A B. तो लिख देंगे यहाँ पे for all A B C D belongs to N cross N. Last third question है, तो थर्ड क्वेश्चन में है कि A B related to C D and C D related to E F, ऐसा हो तो ये प्रूफ करना है कि A B related to E F for all A B C D and E F belongs to N cross N. तो कि ये और ये गिवन है, ये दोनों के हेल्प से मुझे ये प्रूफ करना है। तो यहाँ पे आप समझे बात को, इस फॉर्म का रहता था तो मैं ये लिखता था तो वही लिख रहा हूँ। तो एक्सट्रीम के लेते थे सम में ए प्लस डी, तो यहाँ पे एक्सट्रीम में है ए प्लस डी, फिर क्या लेता था B plus C equal to करके, तो equal to B plus C, इसको इक्वेशन फर्स्ट मान लें। फिर इसके अनुसार इसी कंडीशन के अनुसार मैं यहाँ पे लिखूंगा C plus F equal to है ना B plus D B plus C, तो यहाँ पे लिखेंगे डी प्लस ई, इसको इक्वेशन टू मान लेंगे। अब मैं क्या किया, फर्स्ट इक्वेशन को और सेकेंड इक्वेशन को ऐड कर रहा हूँ, एल एच एस में ये और ये ऐड करेंगे तो A plus D plus C plus F equal to B plus C और डी प्लस ई। तो यहाँ पे जो कट रहा है काट देंगे, डी से डी कैंसिल आउट हो जाएगा और क्या कैंसिल होगा, सी से सी कैंसिल होगा, तो क्या मिला ए प्लस एफ और बी प्लस ई। तो अब यहाँ पे समझिए बात को, ये रहता था तो इसमें लिखते थे ना ए, ये दोनों से क्या मिलता था ए बी, इसका फर्स्ट और इसका भी फर्स्ट, तो ए यहाँ से मिलेगा ए बी, रिलेटेड टू, फिर क्या था, उल्टा चलते थे, सी से डी में आते थे तब ना लिखा सी टू डी, तो यहाँ भी आएंगे ई टू एफ, ये रिलेटेड होगा, यही तो प्रूफ करना था। A B related to E F, proof हो गया, प्रूव्ड। अब ये स्टेटमेंट लिख सकते हैं यहाँ पे। तो क्वेश्चन नंबर 22 कंप्लीट और ये एक्सरसाइज भी कंप्लीट हो गया। तो चलिए, thank you.